ये वीडियो ना पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं ये पेपर लेके आया हूँ। जब कई सारे क्वेश्चनों को एक साथ देखा जाता है तो उसमें कुछ ऐसे पेपर मिल जाते हैं जिसमें कि वही क्वेश्चन हर साल पेपर रिपीट किया जा रहा है। बात समझिएगा, मतलब समझ रहे हैं। जब मैंने देखा कि डीक्यू के जो क्वेश्चन है ये बार बार रिपीट किए जा रहे हैं, तो मैंने सोचा कि यार क्यों न क्यों ये जो बच्चों के बच्चों के लिए बना दिया जाए और वो अगर इस पेपर को तैयार कर लेते हैं तो यहाँ से जो 30 से 40 प्रतिशत क्वेश्चन है वो आपके पेपर में आएंगे। तो इसलिए ये जो 302 डीक्यू है ना, ये तैयार कर लीजिए। और बिल्कुल वायरल वाला ये प्रश्न है, वायरल का मतलब ये आएंगे। मेरे लाडलो, आप लोग जाइएगा, छापिएगा, और जितने भी छात्र छात्राएं हैं, मेरे स्टूडेंट हैं प्यारे प्यारे, वो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेंगे, बाद में चाहे अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, लेकिन अभी के लिए सब्सक्राइब कर लेना है। और मैं कोशिश करूंगा कि अभी कुछ घंटे बाद हम मैं डीक्यू का पूरा सोल्यूशन भी अपलोड कर दूं। पहले आप इस पेपर को पूरा देख लीजिए अच्छे से, जो क्वेश्चन आ रहा है कर लीजिए, जो नहीं आ रहा है कमेंट में छाप दीजिए, मैं फिर करवा दूंगा इसका, ठीक है ना। वैसे मैंने इसका करवा दिया है समथिंग, लेकिन आपको इस पेपर को डेडिकेशन के साथ दिया जा रहा है ताकि आप इसको पूरे अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है, प्रश्न ये भाई साहब दे रहा है कि वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति क्या है। और पेपर में याद रखना तीन घंटे पंद्रह मिनट का क्या मिलेगा, समय मिलेगा, और पूर्णांक कुल सौ नंबर का क्या रहेगा, पूर्णांक रहेगा। पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित रहेंगे, और और जो पेपर रहेगा वो दो खंडों में टोटल क्या रहेगा, विभाजित रहेगा। खंड क और खंड ख में आपका क्या रहेगा, विभाजित रहेगा। क्लियर है ना? ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ऐसा नहीं कि पेपर एक ही खंड में रहेगा, दो खंडों में रहेगा, खंड ख और खंड क में। तो सबसे पहला आप बहुविकल्पी प्रश्न शुरू करते हैं। वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति है, वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति कौन सी है? तो वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति माता भूमि है। कौन सी है? माता भूमि है। तो यहाँ पे मेरी असफलताएं किसके? बाबू गुलाब राय की है, और आधे अधूरे मोहन राकेश की है, आखिरी चट्टान भी किसके? मोहन राकेश की है। याद रखिएगा, ठीक है ना। ये सिर्फ आप पेपर देख लीजिए और आप तैयार कर लीजिएगा। फिर है यहाँ पे क्या है, निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना नहीं है। कौन सी हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना नहीं है? तो इसमें सी ऑप्शन बिल्ले सुर बकरिया नहीं है। निम्नलिखित में से प्रोफेसर जी सुंदर की रेड्डी, प्रोफेसर सुंदर जी रेड्डी की रचना है, कौन सी है? मेरे विचार प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की रचना है। सूरज का सातवां घोड़ा धर्मवीर भारती का है। आलवाल अज्ञेय जी का है। मैंने सिर पहुंचाई डॉक्टर विद्या निमास जी का है। उसके बाद है अग्नि की उड़ान। अग्नि की उड़ान पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। हाँ, और मेरे, मेरा गुरु जी के साथ आध्यात्मिक सफर जो है यह भी एपीजे अब्दुल कलाम का, याद रखिएगा। उसके बाद है परमेश्वर नाथ रेणु की कृति ठुमरी किस विधा पर आधारित है? तो यह एक कहानी है। यह क्या है? कहानी है। जो ठुमरी है यह क्या है? कहानी है, याद रखिएगा। रस कलश की किसकी रचना है? रस कलश जो है यह किसकी रचना है? तो रस कलश जो है यह अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की है। मैथिली शरण गुप्त की महाकाव्य कृति कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त की जो महाकाव्य कृति है वो है आपकी यहाँ पे राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, साकेत है। निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद की काव्य कृति नहीं है कौन सी? इसमें से जयशंकर प्रसाद जी की जो काव्य कृति है यह नहीं है, वो कौन सी है? इत्यलम काव्य कृति नहीं है। सुमित्रानंदन पंत को सोवियत लैंड पुरस्कार किस कृति पर मिला था? सुमित्रानंदन पंत को जो सोवियत लैंड पुरस्कार मिला था वो मिला था लोकायतन पर मिला था। निम्नलिखित में से सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन का काव्य संकलन कौन सा है? तो हरी घास पर क्षणभर है। कौन सी? हरी घास पर क्षणभर है। लहर जयशंकर प्रसाद जी का है, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर का है, सुमित्रानंदन पंत का जो है वो है गुंजन, याद रखिएगा, ठीक है ना। उसके बाद ये वाला आप गद्यांश तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट गद्यांश है। और मैं पहचानने की ट्रिक बता दिया था, यदि यहाँ पे राष्ट्रीय राष्ट्रीय तो ये राष्ट्रीयता से लिया गया, राष्ट्र के स्वरूप से लिया गया है। यहाँ पे गद्यांश क्या है? भूमि का निर्माण देवों ने किया है वह अनंत काल से, उसके भौतिक रूप संदर्भ समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक धर्म है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला गद्यांश है, आपको तैयार कर लेना है भाई साहब, तैयार करके ही पेपर में जाइएगा, क्योंकि ये आप देखेंगे तो हर एक सेट में पूछा गया क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण वाला क्वेश्चन है। यहाँ से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन क्वेश्चनों को भी आप तैयार कर लीजिए, अच्छे से देख लीजिए, ठीक है ना। अगर जो नहीं समझ आ रहा तो आप बताइए, मैं और अच्छे से समझाऊंगा। आने वाले वीडियोस में कहेंगे तो इसका मैं फुल सोल्यूशन करवा दूंगा, लेकिन तुरंत फटाफट इसको नोट करके तैयार कीजिए जितने बच्चे हैं। भूमि का निर्माण देवों ने किया से लेकर है, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना हमारा आवश्यक धर्म है। यहां से लेकर यहां तक है, और आपका जो क्वेश्चन बैंक होगा उसमें टिक लगा लीजिए और यही एकदम सॉल्व करिएगा। फिर यहाँ पे है, भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद वैरागियों की पलटन खड़ी कर दी थी से लेकर कहाँ तक है, काव्य और शिल्प के मोहक अशोक ने अभिचार में सहायता दी, ठीक है ना। इसमें से आपके पांच क्वेश्चन बने, तैयार कर लीजिएगा। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद क्या किया, बोधिसत्वों का शिरोमणि कौन बन गया, बोधिसत्व और अभिसार शब्दों का अर्थ बताइए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, उपयुक्त गद्यांश के पाठ और शीर्षक का नाम लिखिए। तो उपयुक्त पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखने की जो ट्रिक है, अप्रोच है, मैंने पहले ही बता दिया है, नहीं देखा तो जाइए प्लेलिस्ट में वीडियोस मिल जाएगा कि किस प्रकार से आप गद्यांश को पहचानेंगे। उसके आपका पद्यांश आएगा, पद्यांश आपका दस नंबर का आएगा।
ये वाला भाई साहब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लेंगे ये वाला। है क्या मेरे प्यारे नवजल से कंज से नेत्र वाले जाके आए न मधुबन से न और भेजा संदेश, अब मैं रो रो के प्रिय प्रिय विरह से बावली हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा तू श्याम को सुना दे, जब ही मेरा भजन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी, शोभावली सुखद कितनी मंज कुंजे मिलेगी, प्यारे छाया मृदुल स्वर से मोह लेगी तुझे वे, तो भी मेरा दुख लख वहां जा न विश्राम लेना। अब यहाँ से आपके पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये क्वेश्चनों का आंसर आपको अच्छे तरीके से देना है। तैयार कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए या फिर इसका टिक लगा लीजिए जो आपके क्वेश्चन बैंक में बहुत इंपॉर्टेंट वाला पेपर है। वायरल क्वेश्चन एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आने वाले क्वेश्चन यहाँ से। सुख भोग खोजते आते सब आए, तुम कितने सत, तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जंतु आत्मा के जग मन के मनोज, जड़ता हिंसा स्पर्धा में भर चेतना अहिंसा नम्र ओज, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। अब यहाँ से आपके पांच प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए, हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पे किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते उनकी प्रमुख कृतियों का उल्लेख कीजिए। तो ये आप जीवन परिचय तैयार कर लीजिए, तीनों में जीवन परिचय किसी एक ना एक का वहां पूछ लिया जाएगा, तीनों तैयार कर लीजिए। चाहे आशुतोष अग्रवाल आ जाएंगे, हजारी प्रसाद द्विवेदी आ जाएंगे, एपीजे अब्दुल कलाम, कोई ना कोई वहां पे एक तो आ ही जाएंगे। उसके बाद आप कवि का तैयार कर लेंगे, कवि में ये तेनू का तैयार कर लेंगे। वैसे मैं कई लोगों का कवि में जीवन परिचय पढ़ा दिया हूँ, जो बचा हुआ है उसको मैं करवा दूंगा, चिंता मत करिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएंगे तो पंचलाइट बहादुर कहानी का सारांश लिखने के लिए आएगा लाडलो, यार छाप लीजिए, पांच नंबर पक्का कर लीजिए। और उसके बाद आएगा सौ पठित खंड काव्य, सौ पठित खंड काव्य आप अपने जिले के अकॉर्डिंग याद कर लेंगे। जिस जिले से अगर आपको नहीं समझ आ रहा है कमेंट कर दीजिए, मैं एक एक करके जिले के अकॉर्डिंग पढ़ा दूंगा, ठीक है ना। उसके बाद आएंगे संस्कृत के गद्यांश पद्यांश, ये जो संस्कृत का आपका गद्यांश है तैयार कर लीजिएगा, ये वाला और ये वाला, ये दोनों गद्यांश तैयार कर लीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला गद्यांश है जो कि आपके 16 फरवरी के लिए हिंदी का गद्यांश है। एकदम रट के जाइए पेपर से पहले, क्योंकि अब आपके पास टाइम बहुत कम है, अंतिम दिन है, छाप डालिए एकदम। उसके बाद यहाँ पे श्लोक वाला ये श्लोक तैयार कर लेंगे, इन दोनों में से ये श्लोक तैयार कर लीजिएगा, ये बहुत ही प्यारा और इंपॉर्टेंट वाला श्लोक है। उसके बाद कुछ लोकतिया मुहावरे इसको तैयार कर लीजिएगा और इसको आप संधि विच्छेद यहाँ का तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट वाला है, इसको आप तैयार कर लेंगे, विभक्ति और वचन। और फिर इधर आ जाएगा शब्दों के लिए आप लोग तैयार करेंगे, किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखना है, इसको तैयार कर लेंगे। और इसको ले शब्द चयन वाला आप लोग तैयार कर लेंगे। जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, आस्तिक बोलते हैं। जो नहीं करता उसे हम लोग क्या बोलते हैं, नास्तिक। कितनी बार रिपीट किया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको वाक्य शुद्ध करके लिखना रहता है।
रस छंद अलंकार तैयार कर लीजिए भाई साहब, यहाँ से आपके पूछे जाएंगे, सौ प्रतिशत गारंटी है क्वेश्चन की यहाँ से आपका छह नंबर का पूछा जाएगा, तो इसको तो तैयार कर लीजिए यार, आप छोड़िए मत। उसके बाद पत्र लेखन, भाई साहब पत्र लेखन छह नंबर आपका पक्का करवाएगा, छह नंबर, तो छह नंबर आप पक्का करने के लिए ये पत्र लेखन जरूर तैयार कर लीजिएगा। पत्र लेखन अब भी तुरंत तैयार कर लीजिए, क्योंकि इससे इंपॉर्टेंट पत्र लेखन मिलेगा नहीं और इससे बाहर आएगा नहीं, तो आप कोशिश करिए कि ये पत्र लेखन जरूर तैयार होना चाहिए। उसके बाद आपका निबंध लेखन, निबंध देखिए किस किस पर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, विज्ञान पर, विद्यार्थी के जीवन पर, किसान पर, और एक आता है मेरे प्रिय कवि पर, ठीक है ना, और एक आता है भ्रष्टाचार पर। यही पांच छह इंपॉर्टेंट होते हैं और इसी में से हमेशा बोर्ड के द्वारा जो हमारा एग्जामिनर चाचा है वो देता रहता है, और एग्जामिनर चाचा कहीं ना कहीं इसी में से क्वेश्चन देगा उठा के, इसलिए आप इसको भाई साहब तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही, लग रहा है कि नहीं सर और अच्छे से मुझे देखना है और आप डीपली इसको समझाइए कि क्वेश्चन सॉल्व कराइए, तो मैं सॉल्व करा दूंगा। चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट कर दीजिए कि हाँ सर इसको सॉल्व कराइए, मैं सॉल्व करा दूंगा, आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा यार। तो अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को जरूर शेयर कर देंगे ना, और इस पेपर पूरा तैयार कर लेंगे। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।